आज हम बनाएंगे सरसो का साग तो बिलकुल ढाबा स्टाइल सरसो का साग आज में बना करके तयार करूंगी और इसके साथ में मक्के की फुली फुली रोटिया बनाएंगे जो कि बहुत आसान तरीके से आज में आपको बनाना बताऊंगी बिलकुल फटेंगी भी नहीं और बहुत सॉफ्ट और बहुत टेस्टी बनकर के त्यार हूंगी तो चलिए दोस्तों बना लेते हैं इससे पहले हेलो एवरिवन त्रिप्ति होम किचन में आपका स्वागत है तो सबसे पहले बनाएंगे सर्सो का साग इसके लिए आपको दो गड़ी सर्सो लेनी है साथ में 200 ग्राम पालक 200 ग्राम आपको भथवा लेना है और सबसे कम हम मेथी लेंगे 150 ग्राम मेथी जादा मन डालिएगा वरना टेस्ट करवा हो जाएगा सबजी का और अब हमें क्या करना है सबी सबजी को पहले छाट लेना है छाटने के बाद अच्छे से धूना है और तो मैंने सभी सब्सवाइब को धोकर के अच्छे से काट लिया है और मैंने कूकर लिया है कूकर में मैंने सारी घ्टिवी सब्सवाइब को डाल दिया है और अब हम इसका टेस्ट पढ़ाने के लिए इसमें अद्रक हरीमिश लहसुन डालेंगे तो 15 लहसुन की कलियों को मैंने बिल्कुल बारिक-बारिक काट लिया है साथ में चार हरीमिश को बिल्कुल बारिक-बारिक काट लिया है और अब हम इसमें से थोड़ी अब मैं इसके अंदर स्वादन सा नमक डाल रही हूं साथ में एक कप पानी डाल दिया है और अब हम कुकर का ढगा करके हाई फ्लेम पर एक विसल लगाएंगे फिर एक विसल जब आ जाएगी तो लो फ्लेम पर इसे पांच मिनट के लिए पकाएंगे तो अब इसको लो फ्ले इसे भी आप इसे अच्छे से मत सकते हैं मेरे पास यह पोटैटो मैशन था तो मैं इससे अच्छे से मत ले रही हूं ताकि बिल्कुल स्मूथ हो जाए और अच्छे से घुट जाए तो मैंने इसे अच्छे से घोट लिया है और अब हमें क्या करना है गैस को अन कर लेना है एक एक चमच डालते जाएंगे और इसे अच्छे से घोठते जाएंगे तो इसे हमें लगबग 15 मिनट के लिए पकाना है और लो फ्लिम पर ही पकाएंगे तो मैंने इसके अंदर पूरा मक्य का आटर डाल दिया है और मक्य के आटर डालते वक्त पकाते वे से 10-15 मिनट हो गया और इस साग अच्छे से पक गया है इस समय आप चाहें तो इसे हफ्ते बर के लिए स्टोर करके रख सकते हैं जब आपको खाना हो तो आप तड़का लगा करके खा सकते हैं तो चलिए अब हम इसमें तड़का लगाएंगे तो इसके लिए कड़ाई मैंने 2 चमच गी डाल द शाधा में डाली है. अगर पहले डालते तो यह हलकी सी जल जाती है।ो यह तो ारनेमें प्याज को बिलकुल बारिक बारिक काट और अब हम इसके अंदर गरम पानी डालेंगे और इसे सॉफ्ट होने देंगे तो चलिए टमाटर भी सॉफ्ट हो गए तो इससे में आपको क्या करना है जो साग हमने पका करके रखा है वो इसके अंदर डाल देना है और डालने के बाद इसे अच्छे से मिलाएंगे और इसे पांच मिनट के लिए आपको लो फ्लेम पर पकाना है और अगर आपको लगता है कि साग बहुत जादा गाड़ा है तो आप इसमें गरम पानी डाल करके इसकी कंसिस्टेंसी ठीक कर सकते हैं लेकिन गरम पानी डालिएगा तो आप साग को पकते वे 5 मेट हो चुके हैं साग बिलकुल तयार है आप इसे अभी भी गरम गरम मक्य की रोटी के साथ या फिर कोई भी पराटे के साथ सब कर सकते हैं लेकिन इसका टेस्ट पढ़ाने के लिए अभी हम इसके अंदर एक तड़ अभी तो हरी मिच को मैंने पतला पतला काटके की डाला है दो सूखी लाल मिच डाल दिये थोड़ी सी अधरक को मैंने लंबा लंबा काटकर के डाल दिया है तड़का तयार है और मैंने इसको साग के ओपर डाल दिया है तो हमारा बहुत टेस्टी सा ढवा स्टाइल साग बन मख्के आट येंए कप्या के आटा यो पानी के बार आटा मिक्स करने के बाद गया है और अधकिस करने के बाद इसे टच करके देखेगा अगर बहुत चाता गरम नहीं है तो हातों से मसल लीजिएगा लेकिन इसको हमें हलके गरम में अच्छे से मसलना है लगबग 3-4 मिनट के लिए अच्छे से मसल करके स्मूट कर लेना है तो मैंने इसे अच्छे से मसल लिया है और अब इसकी छोटी सी लोई लेकर के इसके उपर सुखा आटा लगाना है और फिर इसके बाद इसे डारेक्ट बेलना नहीं है एक बार हतेलियों से इसे हलका सा फैला लेंगे उसके बाद बेलेंगे ऐसा करने से क्या होगा इसमें क्रैक्स नहीं आएंगे और बेलने में बह काट रही हूँ आप चाहे तो कोई धकन से भी से काट सकते हैं और जो एक्स्ट्रा बचावा आट है उसको वापिस से डो में मिला देंगे तो अब चली अब इससे सेख लेते हैं इसके लिए तवे को मैंने पहले से हलका गरम कर लिया था और इसके ऊपर रोटी को डाल करके ब अब मैं इसे direct gas के उपर सेक रही हूँ तो यह जो फुल के सेकने वाली जा लिए वो मैंने लिए इसके उपर मैंने से रग दिया और थोड़ा उपर से से रही हूँ ताकि यह जले नहीं तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से यह मक्के की रोटी फूल गई है और खाने म अब एक बार मक्के की रोटी इस तरीके से बना के देखिएगा सभी को बहुत पसंद आएगी साथ में सरस्तो का साग भी बनाया है बहुत ज्यादा टेस्टी बनाया है तो आपको अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज लाइक शें सब्स्राइब करना ना भूलें